हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे sama ke chawal ki kheer। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा कप sama के चावल ले लिए हैं, इसे एक बाउल में निकाल लेना है। अब इसमें पानी डालकर इसे भिगोने के लिए रख देना है। इसमें इतना पानी ऐड करें कि अच्छे से भीग जाए और अब इसे ढक देंगे। आधे घंटे के लिए इसे ऐसे ही भिगोने के लिए रख दें। अब एक कढ़ाई में आधा लीटर दूध ले लेंगे। दूध को अच्छे से गर्म कर लेना है। दूध को लगातार चलाते हुए अच्छे से गर्म कर लेना है। अब हमें sama के चावल के पानी को निकाल देना है। सारा पानी निकल चुका है। दूध हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें sama के चावल ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें खीर को अच्छे से पका लेना है और इसे लगातार चलाते हुए कुक करें। खीर हमारी अब गाढ़ी होने लग गई है। अब हम इसमें शक्कर ऐड कर लेंगे। आधा कप हम इसमें चीनी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये खीर एकदम से झटपट से बन जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। व्रत स्पेशल ये खीर आप भी एक बार ज़रूर बनाएँ। दो से तीन मिनट के लिए इसे और कुक कर लेना है। फिर हमारी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। काजू और बादाम को मैंने इस तरह से बारीक कट कर लिया था। अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। खीर सर्विंग के लिए रेडी है।
Sama ke chawal ki kheer ready है।